ओके, अभी हम लोग जो डिस्कस करने वाला है वो है B.Ed 2nd sem का Achievement Test। तो Achievement Test में आपको कैसा बनाना है, कैसा करना है वो हम बताएगा। Now it's construction of Achievement Test। सबसे पहले आपको सबके लिए बनाना है, आपका एक्नॉलेजमेंट सबको लिखना है और सर्टिफिकेट बनाना है और डिक्लेरेशन एंड जैसे भी हो आपको कंटेंट को फॉलो अप करना है, ठीक है। Now content is your first one point zero. आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, what is the meaning of Achievement Test, what is the concept of Achievement Test, definitions आप जितना कलेक्ट कर सकता है करना है, and objectives of the test. आप ये टेस्ट क्यों कर रहा है उसका ऑब्जेक्टिव आपको फ्रेम करना है। इसमें आपका number one, number two, number three, number four, ये आपका कंसेप्ट का हिसाब से होगा, आप जैसा भी बनाएगा। एंड उसके बाद में यहाँ पे आपका एक ही फोकस करना है, क्योंकि हम Achievement Test में दो तरह से होता है, तो उसमें से हम लोग Achievement Test में से टीचर मेड में टेस्ट क्या है वो आपको जानना पड़ेगा। What is the meaning of teacher made test, उसका आपको मीनिंग लिखना है और फीचर्स लिखना है, इसका मतलब क्या है वो बताना है आपको। एंड उसके बाद में आपका two point two point zero में आपका क्या करना है, यहाँ में preparation of the test. Preparation of the test में क्या होगा आपका, सबसे पहले आपको प्लानिंग करना है। <clears throat> प्लानिंग मतलब कि क्या है आपको, यहाँ पे आपका अलग-अलग ये पूरा स्टेप है, ये पूरा प्लानिंग जो आपका प्रिपरेशन ऑफ द टीचिंग में आपका जो प्लानिंग है वो क्या प्लानिंग है। सबसे नंबर वन पहले आपका फर्स्ट स्टेप क्या होगा, प्लानिंग करेगा। Before the construction of test आप प्लानिंग करेगा कि ये टेस्ट को कैसा करेगा कैसा नहीं करेगा। पहले आप प्री प्लान कर लेना है, कितना मटेरियल्स डालेगा कितना नहीं डालेगा, कितना रिप्रेजेंटेटिव करेगा, कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, कौन सा प्रिंसिपल्स है, तो ये आप ऑलरेडी पहले से प्लान करके लिखना है। एंड आपको यहाँ पे लिखना है कि प्लानिंग में हम क्या क्या करने वाला है, क्या क्या नहीं करने वाला है, वो सब आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। एंड उसके बाद item of writing, item of जब राइटिंग हम जैसे कि अगर आप यहाँ में बोलेगा तो decide the outcomes of the objectives, क्या ऑब्जेक्टिव्स होगा क्या नहीं होगा, एंड डिटर्मिनेंट द वेटेज, कितना कितना क्वेश्चंस को कितना मार्क्स देगा, यहाँ पे आप पहले से प्लान करके लिखना है और उसको लिख लेना है आपको थ्योरी में। एंड उसके बाद स्टेप टू में आपका क्या है, writing, item writing. Item writing में आपका क्या होगा, जैसे कि आइटम्स आपका जितना भी आइटम है वो क्या होना है, आपका वैलिड होना है, है ना, अप्रोप्रिएट होना है। ऐसा नहीं है कि क्वेश्चंस बहुत बड़ा बना दिया और एक नहीं बनाया। सो, यहाँ पे आपको लिखना है कि आइटम राइटिंग कैसा होना है, आइटम राइटिंग का मतलब क्या है, वो सब आपको लिख के पूरा पूरा पेज में भर्ती करना है। एंड उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द टेस्ट, अभी आप एडमिनिस्ट्रेट कैसा करेगा इसको हम आगे और थोड़ा डिटेल से बता देगा। एडमिनिस्ट्रेट कैसा करेगा आप, एडमिनिस्ट्रेट टेस्ट को कैसा आप एडमिनिस्ट्रेट करेगा, मतलब कि आप कैसा करके उसको कंस्ट्रक्ट करेगा। फॉर एग्जांपल अभी आप, अ, यहाँ सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव जब आप करेगा तो आपका पर्टिकुलरली क्या होगा कि आपका जो भी स्टूडेंट है उसको आइटम को आप ऑलरेडी बता देगा कि आपका जो भी क्वेश्चन Achievement Test है उसमें आपका, अ, किस बेसिस में आपको टेस्ट ले रहा है, क्या ले रहा है, वो सब आपको बताना है। यहाँ लिखना है एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब क्या है, inform to student and all these things, ये सब आपको बताना है। ना स्कोरिंग, अभी ये टेस्ट बताने के बाद जब स्टूडेंट लोग कर लेगा, टेस्ट को टिक मार्क कर लेगा, आंसर लिख लेगा, उसके बाद आपको स्कोरिंग बताना है। ना what is the meaning of the scoring test, ना आपको बताना है स्कोरिंग टेस्ट में मतलब कि क्या है, उसमें कितना क्या क्या प्रोसीड्योर है। जब टीचर मेड मेड टेस्ट बोलता है तो आपका क्या क्या उसमें स्कोर किया जाता है, कैसा कर रहे हैं, तो उसमें फीडबैक जो मिलता है, या आप ये बोल सकते हैं जो प्रोवाइडेड जितना भी इंफॉर्मेशन है वो सब आपको यहाँ लिखना है। एंड उसके बाद एनालिसिस करना है। एनालिसिस ऑफ द टेस्ट में मतलब कि क्या है, एनालिसिस ऑफ द टेस्ट में मतलब आपका पूरा यहाँ पे जितना स्कोरिंग किया, जितना मिला है उसका आपको एनालाइज करना है कि मतलब कितना मार्क्स में कितना मिला है, कौन से सेक्शन में कितना मिला है, ठीक है। एंड उसके बाद लास्ट में आपको ग्रेडिंग, ग्रेडिंग का मतलब क्या है वो बताना है आपको। यहाँ में सब थ्योरी पार्ट को बताना है, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, आपको प्लानिंग करना है। यहाँ पे आप ऑलरेडी सिर्फ लिख के होगा, थियोरी होगा, आप उसमें कंस्ट्रक्ट नहीं करेगा, ठीक है। Now three point zero now अभी यहाँ पे आपको कंस्ट्रक्ट करना है। This is the practical part, ठीक है। अभी आपको जो भी काम करना है, जैसे कि construction of teacher made test में क्या होगा, आपका पॉपुलेशन, पॉपुलेशन आपका कितना था, पाँच ना, पाँच या तो आप थ्री लेना है, ये दोनों को लेना है, जैसे भी हो पॉपुलेशन मतलब। तो आपका यहाँ में डिटर्मिनेट्स करना है, जैसे कि आप यहाँ में पॉपुलेशन ऑफ द टेस्ट में आप लिखने के बाद में यहाँ पे आपका क्या क्या हो जाएगा, name of the, name of the students ना, नेम ऑफ द टेस्ट भी लिख सकता है, नेम ऑफ द टेस्ट इसका अंदर में, हाँ, फिर नेम ऑफ द स्टूडेंट्स, और उसके बाद में आपका क्लास कितना है, कौन से स्कूल है, वो सब इन्फॉर्मेशन देने का आप यहाँ में उसका पॉपुलेशन का इन्फॉर्मेशन देगा, आपका टोटल कितना है। And determinants of the weightage of the given the chapter, आपका कौन से चैप्टर में कितना दे रहा है, या यूनिट वन से लेके फोर तक है या आपका यूनिट टू वन से लेके सिक्स तक है, ये आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा और उसका नाम भी लिखना पड़ेगा। Now preparation of the blueprint, blueprint कैसा लिखना है हम पहले आपको बताया है, फिर भी हम आपको बता देगा ब्लूप्रिंट कैसा होता है। तो ब्लूप्रिंट जब हम बात कर रहे हैं दैट मीन्स आपका यहाँ पे ये होगा, जैसे कि एरिया ऑफ द कंटेंट ना, आपका एरिया ऑफ द कंटेंट में आपका क्या होगा, टाइप्स ऑफ द आइटम में क्या है, number of the questions, total marks. Now आपका टोटल मार्क्स ऑलरेडी हम आपको बता दिया है, this is the fifty marks right, total आपका। सो आपका यहाँ में तीन सेक्शन है, सेक्शन ए बी और सी, ठीक है। और उसके बाद में सेक्शन ए बी में सबसे पहले ए में आपका आएगा fill in the blanks. Fill in the blanks का एक आइटम होना है, इसमें नंबर ऑफ द क्वेश्चन कितना होगा। फॉर एग्जाम्पल आप फाइव क्वेश्चन क्या है इंटू फाइव, तो आपका मतलब इसमें आपका कोई भी मार्क्स लगा दो उसमें टोटल कितना नंबर होगा ना। एंड उसके बाद यहाँ में ट्रू एंड फॉल्स का एक सेक्शन होना, ये आपका सेक्शन ए में आ रहा है, जिसमें आप टोटल इसमें कितना मार्क्स देगा, जैसे कि आप इसमें टेन दिया है, इसमें फिफ्टीन दिया है, तो टोटल फिफ्टीन मार्क्स का हो गया ना। तो ये जैसे कि यहाँ पे फाइव मार्क्स का दिया है, तो यहाँ पे टेन, यहाँ पे फिफ्टीन, तो आपका टोटल मार्क्स कितना हो गया हमें फिफ्टीन मार्क्स का ना, ये हो गया। एंड उसके बाद सेक्शन बी में, सेक्शन बी में आपका आ जाएगा मैचिंग द फॉलोइंग, तो आपको मैचिंग द फॉलोइंग भी दे सकता है। आप कितना नंबर्स देगा, क्वेश्चंस कितना देगा, फाइव क्वेश्चन है, फाइव क्वेश्चन में टू मार्क्स है, तो आपका कितना हो गया टेन मार्क्स का ना। तो ऐसा करके दे सकते हैं आप, ये आपका ऊपर डिपेंड करता है। और सेक्शन सी, सेक्शन सी में आपका क्या है, long question type of answer and also short type, short शॉर्ट शॉर्ट आंसर भी होगा, ये लॉन्ग में भी होगा, उसके बाद आपका शॉर्ट में भी होगा। तो आप यहाँ पे भी कितना क्वेश्चन देगा वो आपका ऊपर डिपेंड करता है। नाउ यहाँ पे जो टोटल मार्क्स है, यहाँ पे आपका टोटल पूरा आपका आना है फिफ्टी मार्क्स। आप इसमें क्वेश्चंस नंबर्स कितना, क्वेश्चंस आपका नंबर कितना होगा वो आपका ऊपर डिपेंड करता है। क्वेश्चंस आप कितना बनाएगा वो आपका ऊपर है, लेकिन टोटल मार्क्स आपका फिफ्टी होना है, ठीक है। नाउ अभी यहाँ से आपका कंस्ट्रक्शन नंबर फोर में आपका क्या होगा। नाउ अभी यहाँ पे जो भी कुछ किया था उसका आपको स्कोरिंग को अभी यहाँ पे टेस्ट करके बताना है कि आउट ऑफ इतना स्टूडेंट्स में से कितना मार्क्स मिला है, कैसे मिला है, कैसे नहीं मिला है, कितना मिला है, कितना चैप्टर में कितना आउटकम हुआ है। एंड उसके बाद में यहाँ में आपको एनालिसिस करना है टेस्ट, पूरा टोटल स्कोर को आपको एनालाइज करना है कि टोटल स्टूडेंट्स तो वो चैप्टर से कितना आउटकम हुआ, कितना मिला, कितना नहीं मिला। उसको आपको प्रेजेंटेशन करना है ग्रेडिंग के हिसाब से। फॉर एग्जाम्पल वन टेन टू आपका हो गया फिफ्टी, या तो आप उसका बाद बोल सकते हैं फिफ्टी टू हंड्रेड या उससे भी कम कर सकते हैं। तो उसमें से कितना स्टूडेंट लोग अचीव किया है, कितना आया है, ये आपको ग्रेडिंग में बताना है, ठीक है। एंड उसके बाद लास्ट में आपको क्या सबमिट करना है, अपेंडिक्स में आपको ये सबमिट करना है, आपका जो ब्लू प्रिंट जो हम बनाया था वो ब्लू प्रिंट आपको सबमिट करना है, फर्स्ट में भी सेकंड में भी जैसा भी बनाया था। एंड जो क्वेश्चन सो, यहाँ पे आपका जो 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 सबमिट करना है वो है क्वेश्चंस पेपर। जो भी क्वेश्चंस पेपर बनाया है आपका पाँच सेट होगा तो पाँच सेट को ही सबमिट करना है, प्लस उसका आंसर को, आंसर की को भी आपको सबमिट करना है, आपको खुद आंसर देना है। और उसके बाद स्टूडेंट जो रिस्पॉन्स किया है, जो Achievement Test आप जो स्टूडेंट को लिया है उसको भी आपको सबमिट करना है। ये आपका ओवरऑल सबमिशन है। सो दिस आपका फर्स्ट बुकलेट में जो फर्स्ट जब आप क्वेश्चन पेपर जैसे कि बनाएगा उसमें आपका ये होना है, जैसे कि name of the school, student name, male है या फीमेल, क्लासरूम रूरल में है ना अर्बन में है, गवर्नमेंट है या प्राइवेट है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, स्टेट कौन सा है, डेट कौन सा है, ये आपका फ्रंट पेज में होगा पूरा क्वेश्चन का, ठीक है। पूरा क्वेश्चन मतलब कि आप जब आंसर क्वेश्चन जब सबमिट कर रहा होगा। And this is the Achievement Test जहाँ पे आपका जो क्वेश्चन आप बनाएगा ना, जो आप क्वेश्चन Achievement Test बनाएगा उसका फ्रंट पेज में Achievement Test लिखना है, सब्जेक्ट लिखना है, name of the student, classroom, roll number, time आपका टू आवर्स का ही होगा, फुल मार्क्स, पास मार्क कितना है वो भी आपको डिवाइड करना है। नाउ यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन देना है। इंस्ट्रक्शन में मतलब इस टाइप का होगा, आपको हम डेमो दिखा रहे हैं। दिस इज़ द ज्योग्राफिकल, ऐसा लिखना है फर्स्ट पेज में Achievement Test, सब्जेक्ट ज्योग्राफी है, जैसे कि रिसोर्स एंड डेवलपमेंट का है ये क्लास, uh, जो भी नाम है इट डजेंट मैटर। तो ये करके आपको इंस्ट्रक्शन देना है। ये है आपका जनरल इंस्ट्रक्शन, ठीक है। और उसके बाद इसको आप एक स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन में भी दे सकता है इस टाइप का। So this is the demo कि आप लोग इस तरह से अपना एक पेज बना लो ये क्वेश्चन पेपर का। आई होप कि आप, आई होप आप लोगों को ज़्यादा क्लियर हो गया होगा। सो, इस तरह से आप लोग अपना Achievement Test बनाइएगा।